नमस्ते दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं राधा कृष्ण जी की पेंटिंग बना रही हूँ, MITHILA painting या madhubanipainting के स्टाइल में। तो ये पेंटिंग मैं handmade पेपर पे seven into fifteen inches handmade paper पे बना रही हूँ, जो कि बहुत पतला है, छोटा और पेंटिंग है, मतलब ये कह सकते हैं। तो ये मेन मोटिफ इसमें राधा कृष्ण जी हैं जो पूरे ही पेज पर रहेंगे और बीच में जो स्पेस है उसमें उनके आंचल और दुपट्टा होंगे, तो उससे उनकी सजावट होगी। तो मैंने पहले निब से मैं एक्चुअली मैं पेंटिंग बना रही हूँ निब और एक्रेलिक कलर से। तो पहले मैंने फ्री हैंड scetching की है, बॉडी के मतलब वाले फेस से, नाक से स्टार्ट करते हुए नाक, मुंह, गले, फिर चेस्ट साइड, फिर हाथ, फिर नीचे लहंगा और धोती, ये सब मैंने पहले बना लिया। उसके बाद जैसा कि आप देख रहे हैं कि मैं सजावट पे काम कर रही हूँ। तो मैंने राधा जी की नेकलेस, उनके गले के, उनके ब्लाउज़ के डिज़ाइन, उनके जूड़े के डिज़ाइन, इयररिंग्स के डिज़ाइन, ये सब मैंने बनाया। चूड़ियों में डिज़ाइन डाला, लहंगे में भी मैंने डिज़ाइन डाला। थोड़ी सी मैंने डिज़ाइन मटके में भी की है, थोड़ा और करना है वो मैं बाद में करूँगी। फिर मैं अभी बांसुरी बना रही हूँ जो कृष्णा जी के हाथ में है, तो उसमें मैं मोतियों की लटकन डालूँगी। राधा जी के एक हाथ मैंने मटके से पकड़ा हुआ, मटको मटके को पकड़ा हुआ दिखाया है और दूसरे हाथ में उनके कमल का फूल है जो कृष्णा जी को दे रही हैं और कृष्णा जी अपने बांसुरी की मधुर धुन उनको सुना रहे हैं। और ये बहुत ही सुंदर जोड़ी है, ये तो हम सबको पता है, पता ही है। तो इनकी पेंटिंग बनाते हुए मुझे बड़ी खुशी मिलती है, एकदम वो जो आनंद होता है, जो वो मुझे अनुभूति होती है। तो मैं अक्सर ये राधा कृष्ण जी की कोई ना कोई पेंटिंग बनाती हूँ मैं। तो मधुबनी और MITHILA painting एक्चुअली सेम ही है, नाम अलग है। और इसमें क्या है कि ज़्यादातर राधा कृष्ण, राम सीता और उनके जीवन के प्रसंगों पर पेंटिंग बनती है। इसके अलावा आप नेचर वगैरह पर बना सकते हैं। अभी आजकल समसामयिक सब्जेक्ट्स जो अभी अभी के करंट जो चल रहे हैं उनके सीनरी वगैरह भी बना सकते हैं, तो वो सब बनते हैं। लेकिन जो मेन मोटिव इसके MITHILA painting के होते हैं वो होते हैं देवी देवता, राधा कृष्ण और राम सीता, उनके ही जीवन चरित्र होता है, उसी से रिलेटेड बनते हैं। कलरफुल काफ़ी पेंटिंग बनती है।
तो इसमें आप देख रहे हैं कि इस पेंटिंग में सिक्सटी सेवेंटी परसेंट का ब्लैक का काम होता है। तो MITHILA painting में जितना आप ब्लैक का काम सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक भर भर के काम अपना कर लेंगे, उसके बाद जो स्पेस बचेगा उस स्पेस में आप कलर्स का काम करेंगे। तब जो आप कलर डालेंगे, जब आपका सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक ब्लैक का काम हुआ रहेगा, तब जब आप उसमें कलर डालेंगे अपना फेवरेट कलर, तो कलर उभर के सामने आएंगे। वो सभी कलर को एक सपोर्ट मिलेगा और वो कलर उभर के आएगा सामने। तो इसलिए MITHILA painting को करते समय ये ज़रूर ध्यान रखें कि ब्लैक का काम पहले हो जाना चाहिए। आप देख रहे हैं मैंने अभी कलर नहीं उठाया है, मैं सिर्फ ब्लैक का काम निब से, जो कि ट्रेडिशनल तरीका है हमारा MITHILA painting बनाने का, निब से ही मैं काम करती हूँ, निब से और ब्रश से भरने का काम करती हूँ। तो ये कचनी का काम और प्लस scetching निब से होता है और ईजिली होता है। कई बार होता है कि जो नए जो स्टार्ट करते हैं, जो आर्टिस्ट हमारे हैं जो बहुत मेहनत करते हैं एक्चुअली, तो उन घबरा जाते हैं कि निब तो उनसे हो नहीं पा रहा है, तो पेन वगैरह या फिर कई तरह के आजकल तो आते हैं पेन, उन सब पे चले जाते हैं, स्विच कर जाते हैं। लेकिन मैं ये कहती हूँ कि हाँ, स्टार्टिंग के लिए ठीक है, आप ज़रूर पेन यूज करें, जेल पेन यूज करें या फिर किसी भी तरह के जो आर्ट पेन है वो सब आप यूज कर सकते हैं। लेकिन अपनी प्रैक्टिस आप जब निब और ब्रश पर कंट्रोल रखेंगे तो आप MITHILA painting किसी भी सरफेस पे बनाने के लिए रेडी रह सकते हैं, जैसे कि पेपर पे, वॉल पे, फैब्रिक पे। तो जब आप पेंटिंग सीख रहे हैं तो आपका ये मोटिव है कि आप पेंटिंग हर जगह बनाने के लिए के लायक बन जाएंगे। तो इसके लिए ही है कि शुरू से ही जब पेंटिंग बनाएं तो घबराएं नहीं, स्विच ना करें। स्टार्टिंग में सीखने के लिए आप pencil, sketch pen, gel pen, जो भी उचित लगे वो सब करिए, लेकिन अपनी प्रैक्टिस कभी भी निब और ब्रश से हटाइए मत। निब और ब्रश, ब्रश की भी प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि ये आपको आगे काम आने वाला है। जब आप MITHILA painting में सिद्धहस्त बनेंगे, जब ज़्यादा सीख लेंगे, अच्छे से सीख पाएंगे, जब आपको कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा, तब आप कपड़ों पे स्विच करेंगे। तो कपड़ों पे आप तभी स्विच कर पाएंगे जब आपका ब्रश पे कंट्रोल होगा। MITHILA painting कभी भी इसमें कोई ऐसा नहीं है कि कोई छाप कार्बन कर लिए, कॉपी कर लिए, उसके ऊपर से पेन कलर चला दिए, ये नहीं होता है MITHILA painting का तरीका। MITHILA painting फ्री हैंड होता है। आप हाथ में brush, nib, pen, pencil, anything आप उठाएंगे और उसको फ्री हैंड ड्रॉ करेंगे। तो ये होता है MITHILA painting, जिसको फोक आर्ट भी कहते हैं। फोक आर्ट हमारा जो होता है वो हमेशा, जब हमारे यहाँ फोक आर्ट स्टार्ट हुआ या हमारे देश में कल्चर, किसी भी कल्चर में आप देखेंगे हर जगह का फोक आर्ट है, वो फोक आर्ट फ्री हैंड ही बनता है, क्योंकि उसमें और, और उसको कैसे नापते हैं लोग, उंगलियों से, हथ, चार उंगलियों का एक बॉर्डर, दो उंगलियों का एक बॉर्डर, इस तरह करके हम नाप के पेंटिंग नापते हैं। जैसे कि हम ह्यूमन फिगर बना रहे हैं तो उसमें हम दो ढाई उंगली की अगर हम एक फिगर फेस लेते हैं तो तीन, साढ़े तीन उंगलियों का उनका नीचे का पार्ट होगा और उसके बाद नीचे, उसके नीचे वाला पार्ट फिर चार या पाँच उंगलियों से का बनेगा। तो लंबा बनेगा उससे मतलब मतलब पहला फेस अगर दो उंगली का है तो उसके बाद वाला चेस्ट का पार्ट हो जाएगा तीन उंगलियों का और उसके बाद नीचे वाला पार्ट फिर बड़ा बनेगा, लंबा बनेगा। तो इस तरह से हम फिगर बनाते हैं। ज़्यादातर फिगर में जो MITHILA painting होता है उसमें कोई रेशियो ऐसे नाप के नहीं बनाते हैं हम। जब हम बनाते हैं तो जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपको नापने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, वो अपने आप ही फ्री हैंड आप बना पाएंगे। इसलिए मैं अपने स्टूडेंट्स को भी यही सलाह देती हूँ अक्सर कि जब भी आप MITHILA painting करें तो फ्री हैंड करिए और कॉन्फिडेंस रखिए। अगर एक बार आपका कॉन्फिडेंस आपके ब्रश पे, निब पे कंट्रोल आ जाएगा तो फिर आप इतना सोचेंगे नहीं। अगर आपके हाथ में निब और कलर पकड़ा दिया जाएगा तो आप फ्री हैंड अपने आप ही बनाएंगे कुछ ना कुछ। जो अंतरात्मा आपके अंदर जो भी भगवान की, या फिर अब जैसे मैं radha कृष्ण की बना रही हूँ तो अपने अंदर आप सोचेंगे कि आप किस रूप में radha कृष्ण को देखना चाहते हैं, उनकी सजावट किस, कैसी देखनी चाहते हैं आप, तो बस आप उस सजावट को आप अपने सामने अपने पेपर पे बनाते जाइए। आपने देखा मैं, मैंने आँख भी बातों बातों में हमारी पेंटिंग भी ऑलमोस्ट रेडी होने को है। मैंने आँख बना दिया है, सजावट radha कृष्ण की कर दी है। राधा जी के दुपट्टे में मैंने बूटी बनाई है, फ्लावर की, वो बन गया है हमारा। अभी जो मैं बना रही हूँ वो पीछे बैकग्राउंड का थोड़ा सा जगह बच रहा है तो उसमें मैं ब्रांचेज डाल रही हूँ। ब्रांचेज के साथ मैं लिप्स और थोड़े से फ्लावर डालूँगी और कुछ चिड़ियाँ भी बनाऊँगी। चिड़िया एक्चुअली जब इस तरह की पेंटिंग हम बनाते हैं जहाँ पे radha कृष्ण जो प्रेम के प्रतीक हैं तो उनके पीछे थोड़ी थोड़े मोर बनने चाहिए, थोड़ी चिड़ियाँ, फ्लावर हो, पत्तियाँ हो, मतलब जीवंत दृश्य होने चाहिए, लगे कि पीछे लाइवलीनेस है, जीवंत है एक दृश्य। तो मैं उसी को करने की कोशिश कर रही हूँ। तो आप अभी देखेंगे मैं ब्रांचेज कंप्लीट करने के बाद मैं फ्लावर और चिड़िया और उसके बाद पत्ते बनाऊंगी। तो वही मैं वही बता रही थी कि जब MITHILA painting में ब्लैक का बहुत महत्व है, ब्लैक कलर का बहुत महत्व है और सारे डार्क और चटक कलर रंग जो होते हैं वो हम यूज करते हैं भरने में। तो पहले scetching हम करते हैं, then कचनी करते हैं और उसके बाद जो प्रोसेस है वो हम भरनी करते हैं। तो scetching करने के लिए आप निब का यूज करें। स्टार्टिंग में अगर दिक्कत है तो आप पेंसिल से पहले यूज करें, पेंसिल से बना लें और ड्रॉ करके देख लें कि आपका मोटिव कौन चीज़ कहाँ पर रखना है। उसके बाद आप फ्री हैंड ड्रॉ करते जाइए। जैसे मैंने देखा देखा आपने कि वो मैं चिड़िया का अभी मैंने फ्री हैंड ही ड्रॉ किया है, मैंने कहीं बनाया हुआ नहीं है इसमें। देखिए सीधा से ही मैं ड्रॉ कर रही हूँ और यही आप भी करेंगे। बस कॉन्फिडेंस आप रखिए कि आपका आपसे बनेगा तो ये आपसे बन जाएगा। तो इस तरह से पहले पूरा ब्लैक का काम कर लें, उसके बाद आप कलरिंग पार्ट सबसे लास्ट में करें। जब आप ब्लैक से पूरा ड्रॉ कच, कचनी कर लेंगे, पहले स्केचिंग कर लेंगे, फिर आप कचनी कर लेंगे, उसके बाद जो थोड़ी बहुत डिजाइनिंग है वो कर लेंगे, सजावट कर लेंगे, उसके बाद जो थोड़े छोटे छोटे पार्ट बचते हैं बस उसमें ही कलरिंग की भरने की, कलर से भरने का काम, भरने का काम होता है। यही MITHILA painting का तरीका होता है, जैसा कि मुझे पता है। तो देखिए बातों बातों में हमारी पेंटिंग इतनी रेडी हो गई है। अभी मैं फ्लावर बना रही हूँ। एक्चुअली मैं अगली बार से मैं सही से ऐसे रिकॉर्ड करूँगी। जब मैं रिकॉर्ड कर रही थी तो मैंने जस्ट ऐसे रिकॉर्ड किया था, ऐसे यूट्यूब में डालने के लिए मैंने रिकॉर्ड नहीं किया था, तो इसकी वजह से एकदम फ्रंट का नहीं दिख रहा है। तो मैं जब अगली बार से रिकॉर्ड करूँगी तो सामने से करके और तब मैं रखूँगी, अगर आप लोग इंटरेस्टेड रहोगे तो। अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिए कि आप सीखने के लिए इंटरेस्टेड हो। इसके अलावा मैं क्लास भी लेती हूँ MITHILA painting की, अगर कोई इंटरेस्टेड है तो आप मुझे कमेंट में लिखिए, मैं मेल अपना अपना और या फिर फ़ोन नंबर मैं शेयर कर दूँगी, तो आप मेरे से कनेक्ट होकर मेरे क्लास में जुड़ सकते हैं। ह्यूमन फिगर की अलग क्लास होती है और जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है, जो बेसिक से क्लास होती है जिसमें MITHILA painting के अलग अलग छोटे छोटे मोटिव हम उठाते हैं और उस सिखाते हुए लास्ट में ह्यूमन फिगर पर आते हैं। चाहे तो आप उस, उस क्लास को भी ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप सीधा ह्यूमन फिगर वाले क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं एज पर your demand, या फिर आपको जैसी ज़रूरत है। अगर आप बेसिक आपने किया हुआ है, आपको लगता है कि आपका बेसिक पे, पे कमांड है, तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप सीधा ह्यूमन फिगर को ज्वाइन, ज्वाइन करिए और वहाँ से सीखिए, या फिर आप मेरे वीडियो के थ्रू भी सीख सकते हैं। कुछ कोई क्वेश्चन हो, कुछ जानना हो तो आप ज़रूर कमेंट करिए, मैं बताऊंगी। मैं कोशिश करूंगी कि आप लोगों के सारे सवालों का जवाब दे सकूं। मेरा ईमेल एड्रेस है J Y O T I dot J H A Jha mithila art at the rate of Gmail dot com. मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना ईमेल लिख दूँगी।
तो देखिए हमारे कान्हा जी और राधा जी तैयार हो गए हैं। बीच में मैंने जो जगह बचा था वहाँ भी मैंने फ्लावर डाल दिया और उनके दुपट्टे में मैं डायमंड शेप की डिज़ाइन डाल देती हूँ। तो हमारा scetching ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। जो मैं कलरिंग पार्ट का रिकॉर्ड करके अगर आप लोगों को कहेंगे तो मैं रिकॉर्ड करके मैं इसे शेयर करूँगी। Thank you so much. ये वीडियो थोड़ा सा स्पीड में मैंने बता, मैं करके मैंने दिखाया है। I hope आप लोगों को पसंद आएगी। Thank you.